तो उन्हें नहीं पता कि उनका बाप खड़ा है सामने और वो भी इंडिया। और भाई इंडिया जैसी टीम का मुकाबला करना आसान तो नहीं है। अब
लेकिन जीत तो बांग्लादेश सौ साल भी लगा ले इंडिया से नहीं जीत सकता। आपने देखो नहीं किस तरीके से टीम बनी हुई इंडिया की।
कोई नहीं हरा सकता, कोई नहीं हरा सकता। टेस्ट मैच ज़रूर हरा सकता है, सीरीज़ नहीं कोई हरा सकता। टेस्ट मैच हारा हुआ है, सीरीज़ नहीं इंडिया हारा हुआ। वो अलग बात है कि इंडिया एक स्ट्रॉन्ग टीम है अपने होम ग्राउंड के अंदर। बांग्लादेश की टीम का कैप्टन पैट कमिंस थोड़ी ना है जो बात पूरी करे, वो भी इंडिया के होम ग्राउंड के अंदर जाके तेरे सवा लाख की अवाम को चुप करवाए।
पॉइंट है।
यार हर कोई ऑस्ट्रेलियन नहीं हो सकता, हर कोई Australian Pat Cummins, Mitchell Starc, David Warner, Steve Smith नहीं है। यार क्या बंगालियों ने करना है खेल कर, ये तो भाई टेस्ट मैच हो रहा है।
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं public reaction show और मैं हूं दानियाल हनीफ। जैसा कि आपको पता है कि सत्ताईस सितंबर से इंडिया वर्सेस बांग्लादेश दूसरा टेस्ट मैच होने जा रहा है। उससे पहले बांग्लादेशी जो कैप्टन है उन्होंने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है कि हम लोग इंडिया को जो है दूसरा टेस्ट मैच हरा देंगे। भाई ये पाकिस्तान टीम नहीं है, पाकिस्तान से आप बिल्कुल पाकिस्तान को आप बिल्कुल वाइट वॉश करके गए हैं, लेकिन इसका मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं कि आप दो सौ अस्सी रन के पहाड़ जैसे मार्जिन के मार्जिन से हारने के बाद आप इंडिया को ऐसी बातें सुनाएं। आप पैट कॉमन्स भी नहीं है, आप एक बांग्लादेशी टीम है, ठीक है पाकिस्तान से जीत गए, लेकिन इस तरह की बातें करनी आपकी बनती नहीं है। इंडिया ने आपको दिखा दिया कि भाई हमारी टक्कर की तो ऑस्ट्रेलिया भी नहीं है, आप हमें बातें सुना रहे हैं। तो rohit sharma ने एक बात की कि भाई ग्राउंड में पता चलेगा कि कौन किस पे भारी होने वाला है, आपकी स्टेटमेंट का कितना ज़्यादा असर है। इसी बात पे हम लोग लोगों से राय लेंगे क्या बांग्लादेशी बांग्लादेशी कैप्टन ने जो स्टेटमेंट दिया उस पर वो कितना ज़्यादा कामयाब हो सकते हैं, और अवाम से जानेंगे कि इंडियन टीम को ऐसी कौन सी टीम है जो शिकस्त दे सकती है, क्योंकि चौदह सालों से कोई भी होम सीरीज़ अभी तक इंडियन टीम नहीं हार सकी, और दूसरी तरफ देखा जाए तो चौदह सालों से पाकिस्तान कोई भी होम सीरीज़ अभी तक नहीं जीत सकी। ये सारी बातें लोगों से जानते चलते हैं आवाम की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप?
वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह।
अगर बात की जाए Bangladesh versus India second test match की, क्या लगता है कि बांग्लादेश फिर वैसी परफॉर्मेंस देगा और इंडिया कितने बड़े मार्जिन से जीत सकता है ये टेस्ट मैच?
यार फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं कहता हूँ कि बांग्लादेश का कोई चांस नहीं, बांग्लादेश कोई स्टैंड नहीं ले सकता इंडिया के ख़िलाफ़ और इंडिया के अगेंस्ट। सबसे पहले आप ये देखें उनके पास जो अश्विन है बहुत बड़ा बैट्समैन और एक ऑलराउंडर भी है जो साबित हुआ है आई सी सी के ऑलराउंडर के अंदर रैंकिंग नंबर वन पे भी है।
बिल्कुल ऐसे ही है,
छः विकेटें ले गया आखिरी इनिंग्स के अंदर और सेंचुरी भी बल्ला भी बल्ले से भी करके गया और बॉल से भी।
सौ हाँ सौ भी कर गया।
उसके बाद शुभमन गिल की भी सेंचुरी हमें नजर आई है। ऋषभ पंत के साढ़े छः सौ दिन के बाद कमबैक टेस्ट के अंदर नजर आया और उसमें भी सेंचुरी। तो आपको क्या लगता है कि लिटन दास, शाकिब अल हसन, मुशफ़िकुर रहीम ये सब कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते।
अगर देखा जाए तो उनके कैप्टन ने दो सौ अस्सी रन के बड़े मार्जिन से शिकस्त खाने के बाद भी बांग्लादेशी कैप्टन फिर से दावा कर रहे हैं कि हम लोग बहुत अच्छा कमबैक करेंगे और इंडिया को सेकंड टेस्ट में हरा देंगे। ऐसा क्या वो सोचते हैं जिस वजह से इतनी बड़ी बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं वो?
यार बांग्लादेश की टीम का कैप्टन पैट कमिंस थोड़ी ना है जो बात पूरी करे, वो भी इंडिया के होम ग्राउंड के अंदर जाके तेरे सवा लाख की अवाम को चुप करवाए।
पॉइंट है,
यार हर कोई ऑस्ट्रेलियन नहीं हो सकता, हर कोई Australian Pat Cummins, Mitchell Starc, David Warner, Steve Smith नहीं है यार। क्या बंगालियों ने करना है खेल कर, ये तो भाई टेस्ट मैच हो रहा है, टेस्ट मैच हो रहा है, टेस्ट प्रैक्टिस हो रही है इंडिया की सीना के खिलाफ खेलने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
पाकिस्तान की तो आप छोड़ें, पाकिस्तान के बारे कोई बात ना ही करें तो जलालत है, टाइम वेस्ट है आपका भी और मेरा भी। आठवें रैंकिंग वाली, इससे अच्छा आप श्रीलंका को सपोर्ट कर ले जो तीसरे नंबर पे आ गई है।
बिल्कुल तीसरे पे आ गया। अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो यार की क्वेश्चन फिर भूल गया है, एक मिनट,
पाकिस्तान ने जलील कराना करा ला
नहीं नहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो जो टीम जीतती है वो अपना जो कॉम्बिनेशन उनका बना होता है, जो स्क्वाड बनी होती है उसमें चेंजेस नहीं करते। लेकिन इंडिया ने जीतने के बाद फिर से दो चेंजेस कर दिए, एक सरफराज खान को लेके आए और अक्षर अक्षर पटेल वापस आ गए। तो क्या कहेंगे, क्या उनके माइंडसेट चल रहा होता है कि जीतने के बाद वो टीम को चेंज कर रहे हैं?
यार। फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखें ना, सरफराज खान ने जो अपना डेब्यू किया था इंग्लैंड के खिलाफ, वो पूरी दुनिया के सामने आते साथ ही हाफ सेंचुरी उसने कंप्लीट की थी। तो अब ये देखें डब्ल्यू टी सी का के अंदर सरफराज खान और अक्षर पटेल ये अगर आए हैं तो कुछ सोच समझ के rohit sharma उनको लेकर आया, क्योंकि देखें ना चेन्नई के अंदर पहले हुआ था, मैंने यहाँ पे भी एक भाई को इंटरव्यू दिया था, मैंने उसको पहले दफ़ा ही कह दिया था, मैं उसको मैंने रात को ही कह दिया था कि भाई सुबह लंच ब्रेक से ठीक घंटे बाद बांग्लादेश ख़त्म, तहस नहस हो जाएगा।
तहस नहस।
और वही हुआ है, ग्यारह बजे पाकिस्तान के ग्यारह बजे बांग्लादेश की टीम पूरी ऑल आउट थी। छः विकेटें आपका अश्विन ले गया, जडेजा का जडेजा का जादू चल गया था, छः और तीन नौ, एक बुमराह। मैं कहता हूँ इनके सामने कोई चांद नहीं
दो हज़ार दो हज़ार तकरीबन ग्यारह बारह के बाद आज तक इंडिया कोई भी होम टेस्ट अपनी सरजमीन पे नहीं हारा।
भाई। वही चौदह साल हो चुके हैं, चौदह साल हो चुके हैं, कोई भी टेस्ट सीरीज नहीं हार, कोई नहीं हरा सकता, कोई नहीं हरा सकता।
इसके पीछे क्या वजह है, क्या वजह है कि कोई भी टीम उनको नहीं हरा सका?
टेस्ट मैच ज़रूर हरा सकता है, सीरीज़ नहीं कोई हरा सकता। टेस्ट मैच हारा हुआ है, सीरीज़ नहीं इंडिया हारा हुआ। वो अलग बात है कि इंडिया एक स्ट्रॉन्ग टीम है अपने होम ग्राउंड के अंदर, वो बेशक अपने मज़े के अपने फेवरेट पिच बनाती है, स्पिन बनाती है, ड्राई बनाती है, जैसी मर्जी बनाती है। पाकिस्तान भी बना ले,
बनाई तो थी।
लेकिन हम एक्सपोज हो गए। बातें हम लोग करते हैं कि भाई हम लोगों ने क्या कहते हैं इंडिया का मुकाबला करना है यार, we can't even compete with Nepal, हम लोग यू एस ए के साथ नहीं मुकाबला कर सकते।
डब्ल्यू डब्ल्यू टी सी का जो फाइनल है वो पच्चीस India Australia जीतेगी कौन?
India Australia, India Australia, Australia Oval है, पहले भी हुआ हुआ था इंडिया के साथ ओवल में, ओवल में ध्यान से देखे भैया, भाई लो ओवल में है
लॉर्ड्स में है, लॉर्ड्स में, लॉर्ड्स लॉर्ड्स में मैंने देखा यार। चले ओवल या लॉर्ड्स, वो कमेंट सेक्शन
भाई, जहाँ मर्जी पे है, इधर जहाँ मर्जी पे है। मुझे ना नहीं,
नहीं। इंडिया की टीम आपको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया से तीसरी दफा आ जाएगी? क्योंकि पहले देखे पहली दफा न्यूजीलैंड से आ रही है,
पहले न्यूजीलैंड ने हराया केन विलियमसन को, शुक्र है कोई आई सी सी की ट्रॉफी मिली। सब
तो इंडिया पूरी ताकत के साथ नहीं आएगा क्योंकि दो फाइनल हारे हुए हैं वो,
भाईजान आपको मैं सही बता रहा हूँ, अगर ये लोग ट्रेविस हेड को आउट कर लेंगे ना <laughs> ट्रेविस हेड को, स्टीव स्मिथ को, और आपको पता है स्टीव स्मिथ कैसा नाचता है फिर पिच के ऊपर, वो जब तक उसके टुमकुमे पे बॉल ना ना कोई मारे वो सीधा नहीं रहता। और बुमराह जैसे आर्चर ने मारी थी, और इवन के शोएब अख्तर ने भी अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि स्टीव स्मिथ ना नहीं, मार मारनी होती तो मार लेते ना, पहले क्यों नहीं मारी?
जैसे आर्चर ने मारी थी तो बुमराह नहीं मार सकता। अगर यही
नहीं कोई चांस नहीं, ट्रेविस हेड को आउट कर ले फिर इंडिया डब्ल्यू टी सी जीत जाएगा।
अगर यही टेस्ट टेस्ट मैच का जो फाइनल है वो किसी एशियन कंट्री में होता है तो फिर
इंडिया ने जीत जाना था, इंडिया ने आंखें बंद करके जीतना था।
तो ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को इंडिया में हराया ना।
और यार इसलिए तो आई सी सी सियानी है ना, बाहर के मुल्क रखते हैं ताकि इंडिया को थोड़ा टफ टाइम मिले।
नहीं, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग जो कैंडिडेट्स हैं वो इंडिया क्रिकेट बोर्ड है, लेकिन फिर भी
हाँ no doubt no doubt no doubt. आप मेरी ये बात सुने, जो अच्छी क्रिकेट खेलता है वही वही जीतता है, नो डाउट। लेकिन इस बार चलें फिफ्टी फिफ्टी है, बहुत मज़ा आएगा क्योंकि इंडिया के दिल में दो जख्म लगे हुए हैं, तीसरा वो बर्दाश्त नहीं कर सकता।
मजा आएगा मैच का,
अगर तीसरा लग गया फिर जीत जाएगा इंडिया।
तो फिर तो जीतना चाहिए ना।
बस मैं आपको कह रहा हूँ ट्रेविस हेड को आउट कर लें, ट्रेविस हेड को आउट कर लें।
उनके पास वैसे बड़े लेबुशन भी हैं, उनके पास स्मिथ भी है जिसकी आपने बात की, तो एक प्लेयर से आउट होने के बाद कम बैक नहीं कर सकती, इतनी बड़ी टीम है वो।
ओ डी आई वर्ल्ड cup में करवा लेते, ट्रेविस हेड तो इनसे आउट हुआ नहीं था, ओ डी आई वर्ल्ड cup में करवा लेते, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप पिछला जो हारे हैं वो उसमें करवा लेते। मैं आपको कह रहा हूँ ट्रेविस हेड, उसके बाद स्टीव स्मिथ, वार्नर और एक वार्नर यार उस्मान ख्वाजा, उसके बाद ट्रेविस हेड, स्मिथ और ये वो लेबुसेच, पता नहीं बड़े कोई मुश्किल नाम है, ये चार हैं, आउट कर लो इंडिया जीत गई।
वार्नर तो छोड़ गया ना लेबुशन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप?
वालेकुम सलाम। मैं ठीक।
अगर बात की जाए दो सौ अस्सी रन से बांग्लादेश ने पहले टेस्ट मैच में शिकस्त खाई है, उसके बाद फिर उनका नजमुल हसन जो शांटो है वो कह रहा है कि हम लोग इंडिया को दूसरे टेस्ट में हरा देंगे। ऐसी स्टेटमेंट देने का क्या मकसद है?
मुझे लग रहा है कि अभी वो अपना दिल बहला रहे हैं, अपने आप को हौसला दे रहे हैं। जो पहला टेस्ट वो इतने बड़े मार्जिन से आ रहे हैं, दूसरा टेस्ट में उनका बनता है थोड़ा सा अपने प्लेयर्स को हौसला देना और अपने आप को हौसला देना। लेकिन जीत तो बांग्लादेश सौ साल भी लगा ले इंडिया से नहीं जीत सकता। आपने देखो नहीं किस तरीके से टीम बनी हुई इंडिया की, कितनी कमाल की टीम है इंडिया की। तो मुझे नहीं लगता कहीं दूर दूर से कि बांग्लादेश की टीम मुकाबला भी कर पाएगी। फर्स्ट मैच नो डाउट उनके बॉलर्स ने फर्स्ट में इनिंग्स में तो बहुत अच्छी फाइट की है, उनका टॉप ऑर्डर को बड़े अच्छे से लपेटे में लाया था। उसके बाद बंगाली बॉलर मुझे लग यही रहा था थक गए, वो थक गए थे जेनुइनली। आपने देखा होना रविचंद्र अश्विन ने किस तरह धोया, टेस्ट को टी ट्वेंटी बना दिया था उसने रविचंद्र अश्विन, उसके बाद रविंद्र जडेजा, दोनों ने क्या कमाल की इनिंग खेली।
बिल्कुल ऐसे ही है।
इंडिया का हर प्लेयर मुझे लगता है कि ग्यारह के ग्यारह जो है ना सारे परफॉर्मर है, कोई भी एक ऐसा नहीं है कि जो टीम को जितवाने के लिए नहीं, अपने लिए नहीं और टीम के लिए खेलने आते। इसी वजह से उनकी परफॉर्मेंस देख लें, बांग्लादेश पाकिस्तान किसी भी टीम से इंडिया की सारी पूरे वर्ल्ड में इस टाइम नंबर वन चल रही है।
कहीं ये तो वजह नहीं थी वो पाकिस्तान को यहाँ पे व्हाइट वॉश करके चले गए थे तो वो ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, तो उन्होंने समझा कि शायद आगे भी पाकिस्तान जैसी टीम ही है।
भाई पाकिस्तान को आप कर सकते हो, पाकिस्तान के आप देख लें ना सर है ना पैर है टीम में, कोई पता नहीं है कहाँ से प्लेयर है, क्या कैसा प्लेयर है, ये इंजर्ड है या फॉर्म है इसकी नहीं है, कोई पता नहीं। आप शाहीन की आप उठा के देख लें क्या परफॉर्मेंस है दो सालों से शाहीन के पास। बाबर आजम की बिल्कुल ही डाउन चली है परफॉर्मेंस। हम सिर्फ दो बंदों के ऊपर डिपेंड है, शाहीन एंड बाबर, ये परफॉर्म करेंगे तो पूरी टीम करेगी, वरना कोई नहीं करेगा। यही ऐसे सूरत हाल रहेगा तो आप कभी भी परफॉर्म नहीं कर सकते, आपकी टीम कभी भी आगे नहीं जा सकती। इंडिया की वाहिद रीज़न है कि हर प्लेयर परफॉर्मर है, हर प्लेयर परफॉर्म करता है, इसी वजह से उनकी टीम हर ग्राउंड में, हर स्टेडियम में हर टीम को मात देती है जाकर।
अगर देखा जाए तो कोई भी टीम जब इतने बड़े मार्जिन से जीतती है तो वो सेम कम्बिनेशन के साथ जाना चाहती होती है।
लेकिन इंडिया इतने बड़े मार्जिन के साथ जीतने के बाद फिर अपनी टीम में चेंजेस करने जा रही है, सरफराज खान को लेके, अक्षर पटेल को लेके आए, उनके ऐसे माइंडसेट क्या, ऐसी क्या स्ट्रेटजी जो आजमाते हैं वो?
जी सर, देखा जाए तो जिस तरीके से आपने कहा कि इंडिया जीता हुआ है फिर भी अपने चेंजेस कर रहा है, भाई उनके पास बैकअप ही इतना है, पूरी टीम भी वो चेंज करे ना, बांग्लादेश को फिर भी वो पकड़ सकते हैं, फिर भी वो हरा सकते हैं। आपने देखा ना कि इंडिया के पास कितना बैकअप, श्रेयस अय्यर आप देख लें, के एल राहुल देख लें, पता नहीं किस किस का नाम आपको गिनवा लो, गिनवाते बैठे तो सुबह हो जाएगी, इतना उनके पास बैकअप है। तो इंडिया की टीम अगर तोड़ के तीन चार टीमें वो बना सकते हैं, इतनी कमाल की स्ट्रॉन्ग टीमें बना सकते हैं। बांग्लादेश जैसे तो बीस तीस टीमें वो निकल आएंगी। बांग्लादेश और इंडिया का कोई मुकाबला नहीं, इसी वजह से वो हर प्लेयर को मौका देना चाहते हैं, हर प्लेयर को आजमाना चाहते हैं। सरफराज खान की आपने परफॉर्मेंस देखी होनी है, इंग्लैंड के साथ जो परफॉर्मेंस उन्होंने की थी। उसके बाद मैं बात करूँगा अक्षर पटेल, क्या कमाल का परफॉर्मर है यार, उनके पास तीनों फॉर्मेट का एक सुपरस्टार वो आने वाला फ्यूचर देखा जा रहा है इंडिया का, काफ़ी टाइम से वो खेल रहे हैं। तो जडेजा और अश्विन की जगह ये इजीली पकड़ लेंगे।
अगर देखा जाए तो दो तेरह चौदह सालों से इंडिया कोई भी होम सीरीज अभी तक नहीं हारा, और दूसरी तरफ पाकिस्तान को देखा जाए तो पाकिस्तान कोई सीरीज अभी तक तेरह चौदह सालों में नहीं जीता।
जी
ऐसी क्या वजह है, कौन सी ऐसी टीम है कि या कोई भी ऐसी टीम नहीं रहेगी जो इंडिया को हरा सके वहाँ पे?
जी बिल्कुल, इंडिया को हराने के लिए अभी देखें आप, बड़ी बड़ी टीमें आई हैं, ऑस्ट्रेलिया आई है, इंग्लैंड आई है, हर न्यूजीलैंड आई है, जितनी मर्जी टीमें आई हैं, कोई किसी ने भी नहीं हराया उनको। एक आधा मैच हराया, उसके बाद सीरीज हराने की कोई किसी में भी दम नहीं रहा। आपने देखा होना है कि जिस तरीके से उन्होंने अपनी बॉलिंग के ऊपर वर्क किया है इंडिया ने, मैं समझता हूँ कि पिछले आने वाले दो तीन सालों में जो गुजरे दो तीन सालों में जो अपनी बॉलिंग के ऊपर उन्होंने वर्क किया है, जसप्रीत बुमराह ने जिस तरीके से फास्ट बॉलिंग में लीड कमांड संभाल के जिस तरीके से वो बंदा लेके गया अपनी फास्ट बॉलिंग लाइनअप को, स्पिन तो नो डाउट उनकी शुरू से बेहतर थी और उस स्पिन में वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहे थे। तो इंडिया की टीम का कोई मिसाल नहीं है भाई, वो हर चीज़ में परफेक्ट है, बॉलिंग, बैटिंग, फील्डिंग हर चीज़ में वो फिट है। इसी वजह से उनकी परफॉर्मेंस भी हर जगह बेहतर है। ऑस्ट्रेलिया में जाके ऑस्ट्रेलिया का हराया है, ये नहीं कि सिर्फ अपने होम ग्राउंड में हराया, उधर जाके हराया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया वाहिद ऐसी टीम है दुनिया में अपने होम ग्राउंड में किसी भी टीम को जीतने नहीं देती।
अभी दोबारा जो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया की सीरीज होने जा रही है, पांच टेस्ट मैचेस की सीरीज ऑस्ट्रेलिया में है, इंडिया वहां पे अब दोबारा से हरा पाएगा उनको?
यार क्यों नहीं हरा पाएगा? आपने देखा होना कि उस सीरीज़ में दो हज़ार इक्कीस की सीरीज़ आपने देखी होनी, हर कोई भी क्रिकेट फैन नहीं बोलेगा छत्तीस रन पे ऑल टीम आउट होने के बावजूद भी इतना बड़ा रिकॉर्ड अपनी सीरीज़ नाम कर चुकी थी वो टीम।
बिल्कुल।
देख लिया उधर दो रिकॉर्ड बने थे, एक छत्तीस रन पे ऑल टीम आउट, दूसरा सीरीज विन करके जाना, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में घुस के मारना, ये कोई इंडिया की टीम ही कर सकती, बकाया कोई दूसरी टीम की बस की नहीं।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह।
अगर बात की जाए Bangladesh India second test match की, क्या लगता है कि बांग्लादेश कहीं ना कहीं कुछ बेहतर कर सकता है?
ये एक छोटी सी उम्मीद की किरण है, कहीं भी की पैदा की जा सकती है। आप यकीन करें कि जिस तरह से पाकिस्तान बड़े बड़े स्टेटमेंट देता नजर आया पिछले कुछ दिनों में, तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये भी कोई एक स्टेटमेंट ही साबित हो, क्योंकि इंडिया का मुकाबला करना इतना आसान नहीं है, आप उसे इतना इजी ना समझे। जब तक तीन प्लेयर मौजूद हैं और वो भी तीनों बॉलर मौजूद हैं, मेरे ख्याल से मुकाबला करना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन सा नज़र आता है। स्पेशली बात करता हूँ बुमराह की और जडेजा की और अश्विन की। भाई आपने इनकी बैटिंग भी देखी होगी, जडेजा की और अश्विन की, कैसी देखी है, कमाल की देखी है भाई।
बिल्कुल।
उन्होंने यानी कि बांग्लादेश जैसी टीम को डेढ़ सौ से ऊपर स्कोर नहीं करने दिया, उन्हें सांस लेने नहीं दिया, बताया कि भाई डेढ़ सौ पे पूरी इनिंग को जो है ढेर कर दिया पहली फर्स्ट इनिंग में, और सेकंड इनिंग में वो क्या कर सके हैं भाई।
पाकिस्तान को बांग्लादेश वाइट वॉश करके चले गया है, कहीं वो ओवर कॉन्फिडेंस तो नहीं होगा? उनके कैप्टन ने कल भी एक बयान दिया, उन्होंने कहा जी हम जो सेकंड टेस्ट मैच है उसमें इंडिया को हरा देंगे। तो इसके पीछे क्या वजह है, कोई इतने बड़े बड़े बयानबाजी कर रहे हैं वो?
वो यार वो असल में समझ यही रहे हैं कि शायद उनकी अभी सही से आंखें नहीं खुली, वो ये समझ रहे हैं सामने पाकिस्तान है, तो उन्हें नहीं पता कि उनका बाप खड़ा है सामने और वो भी इंडिया। और भाई इंडिया जैसी टीम का मुकाबला करना आसान तो नहीं है। अब वहाँ पे बेशक उनके बड़े सीनियर प्लेयर नहीं चल पाए, कोई मसला नहीं है, लेकिन उनके जूनियर या जो नया टैलेंट है उन्होंने बताया कि भाई हम मौजूद हैं, हमारी मौजूदगी में आप भाई कैसे हरा के हमें कैसे हरा सकते हो। भाई वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन के में वो दुनिया के पहले नंबर पे आ चुके हैं, तो आने वाले टाइम में जब वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन होने जा रही है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, तो यकीन करें कि वहाँ पे भी जो है वो इंडिया ही बाजी लेता हुआ नजर आ रहा है।
हमेशा देखने में आया है कि जो टीम मैच जीत जाती है उसके बाद वो सेम कॉम्बिनेशन के साथ जाती है, लेकिन इंडिया मैच भी दो सौ अस्सी रन से जीता है इतने बड़े मार्जिन से, उसके बाद फिर वो चेंजेस करने जा रहे हैं, इसके पीछे क्या वजह है?
यार वो हर दफ़ा ना कुछ नई प्लानिंग के साथ मैदान में उतरते हैं, तो मैं तो ये कहूँगा कि भाई आ, हो सकता है वो नए लोगों को मौका दे रहे हो कि भाई आए खेलें और हमें बताएं कि आप में कितना टैलेंट मौजूद है। हो सकता है उन्हीं में से कुछ लोग, कुछ लड़के जो है वो आ, ऐसे हों जो आगे वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन में काम आ सके और आगे इंग्लैंड की सीरीज़ भी होने जा रही है, तो ये हो सकता है वहाँ पे यूटिलाइज़ कर सकते हैं। लेकिन ये अभी बहुत सारी चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए देख रहे हैं, उन्हें नया टैलेंट को चेक कर रहे हैं।
तेरह चौदह सालों से इंडिया अपनी होम सीरीज कोई भी नहीं आ रहा, और ये दूसरी तरफ देखा जाए तो पाकिस्तान कोई जीता नहीं है। इतना बड़ा डिफरेंस कैसे आ गया?
यार पाकिस्तान जीता नहीं है और इंडिया हारा नहीं है, इसके पीछे एक बड़ी बड़ी मेहनत और बड़ी स्ट्रगल की बात है। पाकिस्तान में तो नहीं नज़र आती, पाकिस्तान में तो आपको पता है सिर्फ और सिर्फ दो नंबरियाँ, ड्रामेबाजियाँ और पर्ची सिस्टम, मेरिट है नहीं है, कत्ले आम है मेरिट का। जब तक ये चीज़ें होती रहेंगी तब तक पाकिस्तान में तो आप कभी भी जीत की तरफ नहीं जा सकते।
क्या कोई भी ऐसी टीम नहीं रहेगी जो इंडिया को हरा सके?
हरा सकते हैं जो अच्छा प्ले करेगा, जैसे कि अभी दो हज़ार तेईस की बात करें जिसमें चैंपियन ट्रॉफी क्या नाम है वो T twenty world cup, O D I world cup, sorry O D I world cup जो है वो ऑस्ट्रेलिया जीत कर गया है, लेकिन मुंह से दोबारा छीन लिया उनसे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की शक्ल में।
और
तो देखें कहीं ना कहीं इंडिया बदला लेने में, अपना रिवेंज करने में कामयाब हो जाता है। मैं कहता हूँ कि इंडिया के साथ मुकाबला या पंगा लेने का नहीं है।
जो आने वाली सीरीज इंडिया की ऑस्ट्रेलिया में है, वहां पे क्या लगता है आपको?
मुझे तो अभी तक पलड़ा इंडिया की बारी नजर आ रहा है हर मैदान में, वो टेस्ट की बात करो, ओ डी आई की बात करो या फिर टी ट्वेंटी की बात।